हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइब खबर बिहार से है बिहार के एक बड़े खत्रे की तरह बढ़ रहा है खत्रा है कोरोना के फैलने का इसकी एक बड़ी वज़े है वे प्रवासी लोग जो कि इस संकट की घड़ी में अपने घर अपने गा और तक्ता पहुंच जाए बिहार में जो कोरोना के आंकड़े अब एवरेज सामने आ रहे हैं अच्छानक उस पर उच्छाल आ गया है प्रवास्कियों की घर वापसी के बाद राज्य में कोरोना संक्रवित मरीजों की संख्या बढ़ गई है अभी तक जो प्रवासी बिहा लौटे हैं उनमें सबसे ज़्याधा संक्रों में दिल्ली से लौटे प्रवासी पाए गए हैं खत्रा इसलिए भी बढ़ा है क्योंकि आने वाले दिनों में घर लौटने वाले प्रवासीों की संख्या और बढ़ने वाली है कोई सेकडो किलोमीटर पैदल ही चले आए कोई साइकल से मीलो चल कर आया कोई ट्रेन से पहुँच गए तो कोई किसी दूसरे साधन से वापस आ गए बिहार के ये प्रवासी देश के अलग-अलग हिस्सों से किसी तरह अपने राज्य वापस लोटतों आए हैं लेकिन अपने साथ लेकर आये हैं महामारी का वाइरिस जी हाँ बिहार में प्रवासियों से कोरोना संक्रमण का खत्रा लगातार बढ़ रहा है इसकी तस्दीक बिहार के स्वास्त विभाग की चार दिन पहले जारी रिपोर्ट भी करती है बिहार सरकार के आकड़ों के मताबिक बिहार में अब तक 448 प्रवासी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं इनमें सबसे जादा 24 पीज़ती प्रवासी वो हैं जो दिल्ली से लोटे हैं दिल्ली से आने वाले प्रवासियों में 999 का कोरोना टेस्ट किया गया उनमें से 243 प्रवासी कोरोना पॉजिटिव पाए गए है हलाकि बिहार लोटने माले प्रवासियों को कॉरिंटीन सेंटर में रखा गया है लेकिन संकट की घड़ी में अपने राज लोट रहे ये प्रवासी अंजाने में एक नई मुसीबत का सबब बन गए है बिहार के स्वास्तर विभाग के मताबिक दिल्ली के बाद सबसे जादा कोरोना संक्रमित वो प्रवासी हैं जो महराष्ट से लोटे 176 प्रवासी कोरोना संक्रमित निकले गुजरात से लोटे 160 प्रवासी कोरोना पॉजिटिव पाए गए जबकि पश्चिम मंगाल से लोटे 44 प्रवासी कोरुना संक्रमित मिले इन प्रवासियों को बड़ी संक्रमित पाए जाने से हुआ ये कि बिहार में कोरुना मामलों की संक्रमित तेजी से बढ़ गई बिहार में 11 मई को संक्रमितों की कुल संख्या 749 थी जो 20 मई तक बढ़कर 1499 पहुँच गई यानि बिहार में 9 दिन के भीतर मरीजों की संख्या दोगनी हो गई इस हालत ने बिहार सरकार के फिक्र बढ़ा दी है लिहाजा अब सरकार ने पूल टेस्टिंग का फैसला लिया है ताकि बड़ी तादाद में टेस्ट हो सके ये पूल टेस्टिंग कैसे होती है ये आपको समझाते हैं टेस्टिंग किट से एक ग्रुप का सैंपल लेंगे, नाक और गले से सैंपल लेंगे, ग्रुप की जाच की जाएगी अगर पूल के नतीजे नेगिटिव आए, तो इसका मतलब ग्रुप में शामिल लोग कोरुना संक्रमित नहीं है अगर ग्रूप की टेस्टिंग के नतीजे पॉस्टिव आए तो किट के सभी सैंपल की फिर अलग-अलग जाज की जाएगी लेकिन बिहार में प्रवासियों की आमद आने वाले दिनों में बढ़ने वाली है एक अनुमान है कि जिस तरह से ट्रेने चलने लगी है उससे 27 मई तक बिहार में प्रवासियों की तादाद करीब 15 लाग तक पहुँच जाएगी तो क्या बिहार में कोरोना के पिक्चर अभी बाकी है? तो क्या बिहार और खास्तोर पर बिहार का ग्रामीर इलाका इस कौरोना विस्पोर्ट के लिए तैयार है? पैदर चलकर अपने घाब तक पहुंच गए थे लेकिन गाउवालों उन्हें बाहर ही रोक लिया, उनकी entry band कर दी गाउव के अदर और ये कहानी केवल मज़ब देश की नहीं है, ये देश बर के गाउवालों की यही कहानी है गाउव तो पहुँच गए, लेकिन अपने अपने घर नहीं पहुच पाए, इन प्रवासियों की पीडा देखिए कि गाउव के बाहर इस तरह अस्थाई जोपडिया बना कर दिन गुजारने पड़ रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि कोरोना की डर से गाउवालों ने इन्हे गाउव में घुसने नहीं दिया। जो कोई दस दिन चला, लेकिन अपने गाउव पहुचने की खुशी तब काफुर हो गई, जब गाउवालों ने इनकी एंट्री बैंग कर दी। साथ में छोटे-छोटे बच्चे भी हैं, इनका आरोप है कि गाउवाले इनके लिए घर से खाना लेकर आने वाले सरदस्ट्रों को भी धमकाते हैं। गाउवालों से परिवार वाले खाना लेकर आते हैं, तो उनको गली में धमकाते हैं कि अगर तुम खाना लेकर जाओगे तो सारे बहीं पड़े रहोगे तुम लोगों को भी बीमारी हैं, यहां से हम निकलने नहीं देंगे तुमको। बच्ची आते हैं रोटी लेके, तो कहते हैं उनको रोटी लेके जाती हैं तो तुम गाउव में मत याओ, तुम महीर आओ, मना कर दिया है, और हम बारी लगा देंगे को दुनिया की बात कर रहे गाउवाले। जब ABP News की टीम ने इनके दर्द की दास्तान बड़ा गाउं के तहसिलदार तक पहुचाई, तब जाकर प्रिशासन जागा, अब पटवारी को मौके पर भेज कर, इन्हें सारी सुविधाय मुहया कराने की बात कर रहा है। पहुचे तो ना कोई जाच, ना कोई कॉरिंटीन की सुविधार। के चारों तरफ गुसाई भीड और भीड को काबू करती पुलिस। सडक पर खड़े लोगों की भीड की ये तस्वीरे, बिहार के कटिहार की हैं। ये लोग प्रवासी हैं जो खुद को कॉरिंटीन ना किये जाने से नाराज हैं। ये हंगामा उस सिस्टम पर जोरदार तमाचा है, जिसे प्रवासीों का दर्ड दिखाई नहीं देता। जैसे तैसे ये हजालों किलोमिटर की दूरी तै करके गाउं तो पहुँच गए हैं। लेकिन यहां भी उन्हें निराशा ही हाथ लगी। पंजाब से बिहार, फिर गाउं से ब्लॉक और ब्लॉक से फिर गाउं लेकिन समाधान कोई नहीं। मुख्याजी गोल-गोल बाते बना कर पल्ला जरूर ज़ाड रही हैं। लेकिन सच तो यह है कि इन प्रवासियों को उनके सवालों का जवाब नहीं मिल पा रहा है। यह है कि इन प्रवासितो मिल उल प्रवासियों को उनके ऐसको टन। झाल झाल